गुणों के आधार पर समाज चलता है और समाज के गुणों के आधार पर देश बड़ा होता है। कोई एक व्यक्ति, एक समूह, एक विचार, एक तत्वज्ञान, उसके आधार पर देश बनते बिगड़ते नहीं है, वो अलग अलग होते हैं। आज दुनिया के जो अच्छे देश हैं उसमें सब प्रकार के विचार हैं, उसमें अच्छे नेता उसमें भी है, और जिन देशों की हालत अभी खस्ता है उसमें भी नेता अच्छे मिलेंगे नहीं, ऐसा नहीं, वहां भी मिलते हैं। व्यवस्थाएं भी सब प्रकार की चल रही, सब प्रकार की व्यवस्थाओं से देश बड़े हो गए। तो इसका अर्थ यह है कि ये सारी बातें सहायक होती है। मुख्य बात यह तो है कि समाज में गुणवत्ता कितनी है, समाज में अपनापन कितना है, एकात्मता कितनी है, और समाज में स्वार्थ का लोप हुआ है कि नहीं हुआ। गुणों को प्रोत्साहन देने से ये सारी बातें बढ़ती है।